नवश्कार दोस्तों, एक फर्वरी 2021 के डेली करेंड रफेर्स बर्निंग नियूस इसक्रिशन में आपका स्वागत है पहले इंपोर्टन ड्यूस, गोर्मेंट लाइकली तू पोस्पोन सेंसेस तू टू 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 देखें 2021 का जो suspension है, आपको पता है कि हर 10 साल पर census होता है 2011 का last census हुआ था होऔर 2021 का census है और अवश्वी बात है, जो 2021 का census होगा, उसकी calculation 2021 में दी शुरुआत होगी उसकी calculation एक साल पहले ही शुरुआत हो जाएगी तो जो पहला phase होता है आपका census का, जिसको आप बनते हो house listing in housing census और उनके दुरान सेंसे होने से रहा तो दो फेसे में बेसिकली सेंसे करवाया जाता है पहला फेस होता है हाउस लिस्टिंग एंड हाउजिंग सेंसे का जो कि एप्रेल टू सेप्टेंबर 2020 होना था और दूसरा फेस था पॉपॉलेशन इन्युमिरेशन का जो कि फेवरी हो जोगे हैं कहीं न कहीं यह जो पॉपॉलेशन इन्युमिरेशन है यह हाउस लिस्टिंग और हाउजिंग सेंसे के बाद ही हो सकती है तो अभी हाउस लिस्टिंग और हाउजिंग सेंसे ही शुरू नहीं हुआ है समझ गया बात को तो कहीं न कहीं अब ऑवेस सी बात है कि जब 2021 का census आ नहीं पाएगा चूकि 2020 की जो concerned exercises हैं वो हुई नहीं है तो 2021 का census 2022 में shift होगा तो most probably 2020 में जो दो phases होने थे house listing and housing census पहला और दूसरा population enumeration वो इस साल होगे और ये जो census का पूरा process है ये थोड़ा इसलिए भी controversial हो गया चोकि citizenship amendment act लेके आएगे December 2019 में इसमें ये बोला गया कि बांगला देश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से वहां की जो minorities हैं आने वाली उनको इंडिया में citizenship दी जाएगी अगर वो इंडिया में 31 दिसंबर 2014 से पहले entry मार चुके हैं आप सोचिए citizenship amendment act इतना पहले ही लागू हो चुका है लेकिन अब तक इस citizenship amendment act को लागू करने के लिए जो rules बनाने हैं, जो नियम कानून बनाने हैं वो नहीं बनाए गए हैं और कहीं न कहीं ऐसा सुनने में आ रहा है कि शायद बांगला देश के official circle से बहुत ज़ादा opposition आ रहा है इन चीज़ों को लेके इसलिए शायद citizenship amendment act से related नियम कानूनों को अभी notify नहीं किया है सरकार ने अभी नियम कानून notify नहीं किये तो citizenship amendment act ज़रू लागू हो गया है बट उस act को लागू करने के लिए जो ground level पे नियम कानून बनाने जाएं ने वो नहीं बनाए जाएंगे अभी है तो मैंने आपको बताएंगे ना कि जब भी कोई नियम कानून मनाया जाता है प्रेजिडेंट की signature के बाद वो लागू हो जाता है लेकिन लागू करने के लिए on ground वह सारे rules और regulations मनाया जाने चाहिए वो अब तक नहीं मनाया गया है फिर भाई कहीं ना कहीं National Population Register को update करना और National Register of Citizens National Register of Citizens क्या पता करता है कि इंडिया में कितने लोग इंडिया के नागरिक है और कितने बाहर से illegal immigrant आए है खासकर आसाम में जो National Register of Citizens की exercise चल रही है यह काफी controversial हो चुकी है इसके उपर मैंने काफी वीडियो भी बनाई है National Register of Citizens मेरे नाम करते यूट्यूब में सच वारी आपको वीडियोस मिल जाएंगी National Population Register क्या है तो यह वो Register है जिसमें update किया जाता है हमारे देश के नागरिकों का देश के नागरिक तो नहीं बोलना चाहिए हमारे देश में जो लोग रह रहे हैं जो हमारे देश में लोग रेजिडेंट है उनका data आता है इस National Population Register में और NRC में जिसको नाम बिला मतलब वो देश का citizen है और बाकी लोग illegal immigrant है तो उनको देश के बाहर निकालना है तो overall इस NPR और NCR की जो पूरी की पूरी आप कह सकते हो एकसेसर हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई है लैंड बाउंटी एग्रिमेंट एक लैंड मार्क एग्रिमेंट था बट उसके बाद कितने लोग बांगलादेश से इंडिया में इंट्री मारे हैं इन सब चीज़ों ने सिटिज़नशिप के मुद्धे को काफी ट्रिकी, काफी कॉंट्रोवर्शिल और काफी पॉलिटिकल बना दिये तो कहीं न कहीं ये सारे मुद्धे आपके सेंसेस के साथ जुड़े हुए चुकि सेंसेस में किसके नाम आएंगे, किसके नाम नहीं आएंगे ये बहुत हतर डिपेंड करेगा कि NRC में किसको इंक्लूड किया गया किसको नहीं इंक्लूड किया गया सिटिज़नशिप अमेंट्मेंट एड के थुरू कौन सी बाहर की माइनॉर्टी इसको इंडिया की citizenship दी गई नहीं दी गई तो देखते हैं आंगे क्या होता है General Studies paper 2 में governmental या फिर governance aspects में particular news आपको काम हाईगी आगे बटनेस परे वीडियो पर लाइक का बटन और इस वीडियो को शेर जुरू करिए सब्सक्राइब करिए कॉमेंट करके वीडियो का engagement बढ़ाईए आपको सारी की सारी चीज़े में free of cost डेवलियो करवा रहा हो तो आप जोइन में बटन दवाक के help भी कर सकते हैं Instagram पर follow कर लिजे आपकी जनी डॉट्स जवाब दूँ और Telegram ग्रूप जोइन कर लिजे वाँ पर आपको ये particular lecture की PDF, मेरे editorial discussion की PDF और बाकी जो current affairs की वीडियो बनाता हो उनकी PDF मिल जाएगी एक नई study conduct कराई गई है किसके respect में? Medical Termination of Pregnancy Amendment Bill के respect में MTP Amendment Bill 2020 बोलते है अब देखिए MTP Amendment Bill कहता क्या है? MTP Amendment Bill ने एक proposition include किया इसने बोला कि भाई हर state में और हर unit territory में और local level पर भी medical board बनाया जाएगा ये medical board क्या करेगा? ये medical board इस बात को decide करेगा कि वो ladies जिनकी pregnancy 24 हफते से जादा की हो गई है उनको abortion की permission दी जा सकती कि नहीं दी जा सकती है वैसे तो 24 हफते के बाद का abortion allowed ही नहीं है इंडिया में बट मान लिजे फीटस में कोई abnormality है फीटस में जो बच्चा पैदा होगा मा से उसको इतनी गंदी मिमारी है कि उसकी जिन्दीगी का कोई मतलम नहीं है तो क्या उसको abort किया जा सकता है इन सब चीजों को decide करने के लिए एक medical board बनाए जाएगा और वो medical board इस बात पर राय देगा कि भाई क्या 24 हफते के बाद abortion हो सकता है या नहीं हो सकता है इस medical board में एक gynecologist होगा, एक sonologist होगा, एक radiologist होगा, एक pediatrician होगा state union government अगर कुछ और members prescribe करेंगे तो वो भी होगे अब recently जो study conduct हुई ना, इस study का ये बोलना है कि भाई ये हमारे देश में specialist, surgeons, obstetricians, gynecologist, physicians, pediatricians इनकी तागात वैसे ही कम है और जिस हिसाब का ये medical termination of pregnancy amendment bill 2020 बोर्ड बनाने की बात कर रहा है न, वो बोर्ड बन ही नहीं पाएंगे चुकि 82% seat फिली नहीं हो पाएंगे, चुकि हमारे यहाँ पर ही नहीं surgeon, obstetricians, gynecologist, pediatricians और अगर आप मान भी लो, कि भाई आप ये बोर्ड बना दोगे तो बोर्ड बहुत ही जादा कम occupation के साथ काम करेंगे वहाँ बहुत सारी vacancies होंगी और उन vacancies को आप भर नहीं पाऊगे overall 2019 में देखा जाए तो भाई, 21,296 vacancies हैं इन post की इंडिया में किसकी किसकी, तो surgeons, obstetricians, gynecologist इन सब post की चेशल में से आप कह सकते हो 3880 भरी होई हैं और बागी सब का shortfall है तो टोटल vacancies है 21,296 3,880 भरी होई है 81.8% का shortfall है मतलब क्या है, मतलब यह है कि इंडिया को बहुत urgent ज़रूरत है surgeons की obstetricians की, gynecologist की pediatricians की, जो बहुत काबिल होता है इंडिया में काम करने के incentives कम है उसके बीच में आप बोल रहे हो कि MTP के अंदर एक ऐसा board बनाएंगे जहां पे 24 हफते हैं ज़्यादा pregnant women अपनी अर्जी डालेंगी कि हम abortion कर सकते कि नहीं कर सकते हैं और अगर उसकी fetus में problem is abortion हो जाएगा ये चीज पॉसिबल नहीं है पॉसिबल इसलिए नहीं है चुकि भाई इस प्रकार के board बनी नहीं पाएंगे क्यों नहीं बन पाएंगे चुकि इतने हमारे पास हैं ही नहीं है experts सीधी सीधी बात कही जा रही है उसके बाद MTP bill को दूसरी तरीके से infer किया जाए तो MTP bill एक rights based framework नहीं है rights based framework मतलब क्या होता है कि हमारे पास ये right है कि हम अपने बच्चे को रखना चाहते है या हम अपने बच्चे को गिराना चाहते है 24 हपते की pregnancy के बाद अगर आपको बच्चे को गिराना है तो आपको इस MTP bill के अंदर बनी हुई कमिटी से पूछना पड़ेगा और medical boards बहुत draconian होते है वो इनसान के private sphere में interfere करते है तो एक मा या एक couple जो कि हमने अरजी लेके आएंगे हमें 24 हपते के बाद बच्चे को गिराना है वो अरजी एक बार इस medical board के पास पहुँच गई उसके बाद ये medical board सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है इसको चेक करने के लिए proper mechanism भी नहीं है और चुकि 6 हफते की pregnancy के बाद अगर कोई apply कर रहा है तो case बहुत urgent है उसका resolution एक से दो दिन के अंदर होना चाहिए इतनी जल्दी हो भी पाएगा की नहीं हो पाएगा इसमें बहुत बड़ा doubt है चुकि ये medical boards फिली नहीं होंगे खाली पड़े होंगे इतने expert लोग है ही नहीं प्लस जो लोग दूर दराज के गाओं के अलाकों में रहते हैं वो urban areas में आके MTP board के सामने अपनी अरजी रखेंगे तो उनकी financial cost बनेगी तो इस प्रकार से ही जो overall provisions हैं MTP bill के ये pregnant ladies के लिए बहुत ज़ादा आप कह सकते हैं कि controversial हो रहे है General Studies paper 2 में Issues related to health में Role of women and their problems में Government policies and interventions in various sectors में ये particular news आपको काम आएगी Next Article Britain opens visa scheme for millions from Hong Kong आपको पता है कि Hong Kong पहले Britain की एक colony हुआ करती थी 1997 में Hong Kong नाम के इस island को Britain ने People Republic of China को handover कर दिया People Republic of China ने Hong Kong में एक नया law लेका है जिसके चलते Hong Kong की democracy को उन्होंने violate कर दिया अब Hong Kong में पूरी तरीके से China की dictatorship चलती है अब यहां पे Britain ने बोलाई कि हम millions of Hong Kongers को British citizenship का offer दे रहे हैं चुकि ये Hong Kong नाम की colony हमारी पहले थी China ने हमसे promise किया था 1997 में कि ये Hong Kong को एक democracy बना के रखेंगे लेकिंग China ने अपने promise से backtrack कर लिया है तो अब Hong Kong में जिसके पास भी British National British citizenship के लिए अप्लाई कर सकता है यह बात यह आपर बोली गई है तो Hong Kong में रहने वाले वो लोग जिनके पास British National Overseas Passport है वो भाई Britain में 5 साल रहके काम करने के लिए पहले अप्लाई करें और जैसे 5 साल बीच जाएं वो citizenship भी ले सकते हैं ठीक है भाई यह चीज पहले ही Britain ने बोली थी हम करेंगे और कब करी थी जब बीचिंग ने बोला था कि भाई हम एक ऐसा law लेकर आएंगे National Security Law जो कि Hong Kong को और responsible बनाएगा Hong Kong में जो democracy की demand हो रही है इसको दबाएगा और China ने इस law को पास कर दिया है उसके चलते ब्रिटेन की तरफ से यह step आया है ठीक है भाई तो यहाँ पे देखिए प्रधान मंतरी Boris Johnson साब क्या बोल रहे है We have honored our profound ties of history and friendship with the people of Hong Kong and we have stood up for freedom and autonomy ऐसा Boris Johnson साब ने कहा है चाइना को obviously बात पर गुस्ता आएगा चाइना को क्या अच्छा लगेगा कि उनका skilled man power उनका देश छोड़के ब्रिटेन में जाके काम करें तो चाइना क्या बोल रहा है कि भाई BNO passport तो official legitimate document ही ने British national overseas passport this is not a legitimate document अगर किसी को Hong Kong से बहार के देश में travel करना है तो उनको उनका passport और local IDs इस्तिमाल करनी पड़ेंगी ना कि British national overseas passport चुकि British national overseas passport is not a legitimate ID document पहली बात तो ये बोली ठीक है उसके बात सुनने में ये भी हराई कि Beijing, China Hong Kongers को छोड़के Britain में जाने नहीं देगा अगर आप बात करो तो Hong Kong की जो overall population है 7.5 million 75 लाख लोगों की इन 75 लाख में से 70 प्रतिशत लोगों के पास British national overseas passport है और आप देखे जब से last July 2020 में national security law को imposed किया गए होंग कॉंग में तब से overall जो British national overseas passport के लिए जो application है न होंग कॉंग में वो 300% से बढ़ गई है लगभ 7,33,000 लोगो तो British national overseas passport दिया भी गया है तब से कुल मिला के बात यह है कि जब होंग कॉंग में चाइना ने national security law को implement किया, impose किया उस समय पही एक बहुत बड़ा तपका था होंग कॉंग में जिसके दिमाग में एक चीज़ क्लियर थी कि बेटर है कि होंग कॉंग चोड़के Britain में रहते हैं चलके पांस साल बाद हमको citizenship भी मिल जाएगी लेकिन अब चाइना वाले इनको आसानी से छोड़के जाने देंगे या नहीं जाने देंगे ये तो देखे समय बताएगा आगे बात करते हैं थाउजंड्स डीटेंड इन रश्या एमिड रैलीस फ़र अलकसे निवलनी अलकसे निवलनी की पूरी कहानी में आपको समझा चुका हूँ ठीक है नवी चुक नाम के नर्व एजेंट से इनको पॉईजन किया गया था जर्मिनी में इन्होंने इलाज कराया जर्मिनी में इलाज कराके वापस आये हैं जैसे ये वापस पहुंचे 17 जनवरी को मॉस्को इनको पकड़ की जेन में डाल दिया गया और इनके उपर नाना प्रकार के इलजाम लगा दिये अब पूरे रशिया में प्रोटेस्ट हो रहे हैं अलकसाई निवल्नी के फेवर में और पुतिन के अगेंस्ट में पांच हजार पैतालेस, फाइफ थाउजन फॉड़िफ पीपल को डिटेन किया गया है 1600 को तो मॉस्को में ही डिटेन किया गया है और आप कह सकते हो 2000 कारा के बाद सबसे ज़्यादा डिटेंशन हैं ये मॉस्को में ये किसने बताया है, OVD इंफो नाम की एक इंडिपेंडेंट साइट ने जो की एरेस्ट को मॉनिटर करती है कहां पे, रशिया में नेवलनी की वाइफ यूलिया नवलनाया को भी डिटेन किया गया हाला कि इनको बाद में छोड़ दिया गया ठीक है, नेवलनी की जो टीम है वो पूरी तरीके से अलकसे नेवलनी के साथ खड़ी हुई है रशिया में सपोर्ट हो रहा एलक्से नेविलनी का बट उस लेवल पे सपोर्ट नहीं हो रहा है कि लिवादी में पुतिन की और क्रेमिल को उखाड फेका जाए ठीक है एलक्से नेविलनी के ओपर बहुत सारे फ्रॉड के चार्जे लगा दी है क्रेमिनल ने एलक्से नेविलनी के उपर एक real jail term impose किया जा सकता है जल्दी एक रशिया के कोट में उनके उपर सुनवाई होगी 17 जनवरी से वो jail में बंद है एलक्से नेविलनी ने रशियन गवर्मेंट के उपर बहुत से इल्जाम लगाए है एसे एसे इल्जाम जो कि कही न कहीं क्रेमिलिन के corrupt officials की जो करनी है वो दुनिया को बठा रहे है नवली ने बहुत सारी वीडियो को YouTube पे भी पोस्ट किया है कि वो बता रहे हैं कि पुतिन ने अपने राज में क्या-क्या आप कह सकते हो कि corruption scandals की है एक और photo भी रिलीज हुए पुतिन पैलस नाम की आप यहाँ पे देख सकते हैं पुतिन पैलस है साथ ही में आपको black scene अजर आ रहा है इस तरफ पे तो आप यह कह सकते हो कि यह पैलस पुतिन का है पुतिन इसके राजा है कही न कहीं यह जो पैलस है ऐसा बताया जा रहा है कि वो बिलिनेर्स रश्या के जो कि व्रादिमिर पुतिन के बहुत करीब है उन्होंने इस पैलस को बनवाया है यह पुतिन की प्रॉपर्टी है और ऑविसी बात है ऐसा बोला जाता है कि पुतिन पुतिन को एक लीगल डिक्टेटर भी कहा जाता है वो डेमोक्रिसी के नाम पे राज कर रहे है पुतिन ही राज में है कोई और राज में आई नहीं राज में आये थे वो भी एक पॉन रूलर थे चुकि पीछे से कौन राज कर रहा था पुतिन ही राज कर रहे थे तो इस प्रकार के बहुत से इल्दाम लगाएगा है यह जो आपको घर दिख रहा है अपने आप में एक आलिशान घर है भाई कसीनो भी है, सकेटिंग रिंग भी है, विनेयार्ड भी है तो एक तरफ रशिया की एक बहुत बड़ी अबादी गरीबी से रह रही है बुकमरी में रह रही है और वहां के प्रेजिडन इस तरीके के पैलेस बना बना के रह रहे है आप जिस्ट इमेजिंघन करो कि हमारे देश में अगर मनमोहत सिंग जी अपने राज के दु़रान ये मोदी जी अभी अपने राज के तुरान इस प्रकार का कोई पैलेस बना लें तो क्या ही जंता करेगी, कह जंता मार के मारी नडाले ठीक है लेकिन इस प्रकार की चीज़े रशिया में खुले आम हो रही है इसलिए पुतिन के अगेंस जो रिजिस्टेंस है वो काफी बढ़ रहा है जैनल स्वरीज पेपर वन में करेंट इवेंट्स ऑफ नैशनल इंपॉर्टेंस में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम हैगी तैंक यू फॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंट्स आज की डेट में इतने ही करेंट अफेर्स थे आई होप आपको करेंट अफेर्स पसंद आ रहे हैं वीडियो को लाइक जरूर क कर दीजेगा इंगेजमेंट के लिए जादा से जादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें अपने सुझाओ मुझे नीचे बाक्स कमेंट बाक्स में जरूर दें